हेलो बच्चो स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर आज हम पड़ रहे हैं प्रिश्णावली 13.3 13.3 में हम सीखेंगे संकू यह है आपका संकू का चित्र हम इसमें देखेंगे प्रश्ण नमबर 1234 मेरा नाम है सुमंत्यागी तो चलते हैं स्टार्ट करत हैं आज की प्रिश्णावली है कि सबसे पहले आपको एक चित्र दिखाई दे रहा होगा यह जो चित्र आपको दिख रहा है यह कहलाता है संकू ठीक है इसके उधारन आपनी घर में भी देखेंगे कई उधारन है जैसे महंदी की कीप आती है या और भी कोई है तेल के अब इसमें देखिए एक और जो बात आपको दिखान में रखनी है इसको हम कहते हैं लंब ब्रतिय संकू अब इसको लंब ब्रतिय संकू क्यों कहते हैं यह एक समझने वाली बात है लंब का मतलब है कि यह जो संकू है एक साइकन के लिए देखिए यह जो संकू है इसमें इनके बीच में यह जो आधार है और यह जो उंचाई है इसके बीच में कितने का कौन है नाइंटे डिगरी ठीक है इसलिए तो यह है लंब ब्रतिय क्यों है क्योंकि यह जो आधार है यह ब्रताकार है इसलिए इस संकू प्रश्ट क्या क्या प्रश्णावली, 13.3 में हम पढ़ेंगे इसका वक्र प्रष्ट क्या पढ़ेंगे हम संकु के वक्र प्रष्ठ का संकु के वक्र प्रष्ठ का चेत्रफल होता है पाई आर एल ठीक है बच्चो पाई आर यहां हम पाई की बैली तो जानते हैं यह बाइस बट्टे साथ जन्रली और अगर किसी प्रश्ण में दे रखें कि तीन पॉइंट एक च संकु का संपूर प्रष्ठी चेत्रफल संपूर प्रष्ठ में क्या होगा कि यह बक्र प्रष्ठ तो इसमें है इस साथ में यह नीचे जो आपको ग्रीन रंग में दिख रहा है ब्रत यह भी आपको काउंट करना पड़ेगा तो पाई आर एल और ब्रत का चेत्रफल क्या होता है पाई आर इसको है अब इसमें कुछ कुछ कॉमन ले सकते हैं कॉमन हमने लिया पाई आर यहां बच्चा ए प्रशन नंबर एक संकु के आधार का ब्यास 10.5 सेंटीमीटर है इसकी तिर्यक कुछ का मतलब होता है अच कि क्या होगी ब्यास की आधी होती है तो यह हमने रख दी ब्यास की आधी एक यह परावर कितनी है तिर्यकों चाहिए 10 सेंटीमीटर वक्र प्रश्ठीय चेत्रपल क्या हो जाएगा मझे पाई आर एल पाई की वैल्यू है वाईस वड़े साथ आर की वैल्यू है दस दसमलव पांच वड़े दो और एल की वैल्यू है 10 ठीक है बच्चों मैं साथ से इसको अगर हम दो से इसको काट दें ग्यारे वार और सांऩ Radbats और बच्चे 335 पंदै होजी हां गया एक दसमलब साथ हमारे पास आ गया है ग्यारे गुणा एक दसमलब फांच गुणा दस पंद्रे का गुणा कर देंगे ग्यारे से फंद्रे और यह हुग 165.0 तो 0 कोई मतलब नहीं है हमारा आंसर हो जाएगा 165 cm इसको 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 बख्र प्रश्च आ गया हमारा 165 बर्ग सेंटी मीटर नेक्ट प्रश्च देख लेते हैं प्रश्च नम्मर दो एक संकू का कुल प्रश्ची छेत्रफल ग्यात की है जिसकी तिर्यक मुचाई दे हुआ है 24 मीटर ठीक है अब देखे आपको क्या क्या दिया हुआ हमें दिया हुआ है आर है 24 बट्टे दो मतलब हो गया 12 सेंटी मीटर हमें दी हुई है एल और है हमारे पास 21 सेंटी मीटर अब हम संकून प्रश्च का चेत्रफल देख लेते हैं पास फॉर्मूला होता है इस फॉर्मूले में हम रख देते हैं वैल्यू ठीक है यहां आगे बढ़ते हैं 22 बट्टे साथ गोना बारे बारे और 21 को जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा एतिस कि इनका कर सकते हैं मल्टिप्लाए तो आपका आ जाएगा बट्टे साथ एक सादूनी 14 बच्चे तीन साच्चोप एठाइस बच्चे तीन साच्चोप एठाइस और यहां गया आपका पाच साथ गोना इस तो जो संकू है उसका संफुन प्रश्थिय छेत्रफल आ गया है 1244 दसम लागो 5-7 मीटर स्कूर में इसमें आएगा मीटर स्कूर में बच्चो कि उपर जो संख्या दे रखी थी वो थी मीटर में तो यह आगया मीटर स्कूर ठीक है, नेक्स्ट कुश्चन देख लेते हैं, प्रश्ट नमबर 3, एक संकु का वक्त्र प्रश्ठीय छेत्रफल 308 cm स्क्वेर है, इसकी तिर्यक उचाई है, 14 cm, तो हमको ग्याद करना है, नमबर 1 आधार की तिर्जा, नमबर 2 संकु का कुल प्रश्ठीय छेत्रफल है, ठीक ह हमारे पास है L, L कितनी है, 14 cm, हम क्या करते हैं, बक्रश्ठीय का फॉर्मूला लिख देते हैं, पाई R L वरावर 308, ठीक है, जो भी मान है, उन मान को हम रख देते हैं, पाई की वैल्यू है 22 वर्टे 7, R हमको पता नहीं है, L वरावर उता है 14, साथ से इसको हम दो बार काट सकते हैं, तो R गुणा 22 दूनी चवालीस या 22 गुणा 2 वरावर 308, ठीक है, R निकालना है, तो सभी का पक्षांत्रन कर देंगे 22 गुणा 2, ठीक है बच्चू, यह देखिए R, 308 वटे 22 गुणा 2, 2 से इसको काट देंगे तो आपके पास आ जाएगा 15, 4 वटे 22 से इसको का की देखिए है, तो आपका आरवर आगया 7 cm, तो आधार की द्रिजा तो हमारी आगया साथ सेंटी मीटर, अब हमको घ्याद करना है, संकू का कुल प्रश्ठी छेत्र है, अ हम जानते हैं क्या संकू का कुल प्रश्ठी छेत्र हो, क्या होता है, पाई आर, आर प्लस एज़, आई की वैल्यू उनको पता है 22 बट्टे साथ है और की वैल्यू अभी हमने निकाली लिए साथ सेंटीमीटर आरकी वैल्यू साथ से साथ क्रोस हो गया यह वचा 22 और यह हो गया 31 तोनों का कर देते हैं मल्टी लाइ तो दोनों का मल्टीप्लाई करने पर आपको आएगा चार सो बासट बर्ग सेमी आपका अंसर आ गया 462 बर्ग सेमी नेक्ष्ट कुश्चन है संकु के आकार का एक तंबू 10 मीटर उंचा है ठीक उसके आधार की त्रिज्जा है वह 24 मीटर है ज्यात कीजिए तंबू की तिर्यकूंचाई नंबर दो तंबू में लगे कैनवास की लागत यदि एक मीटर स्क्वेर कैनवास की लागत सतर रुखे देखे बच्चों क्या- तंबू 10 मीटर उंचा तो यह तो आपको दिया हुआ है और त्रिज्जा है 24 मैं अब देखिए यहां मैंने अभी आपको बताया था कि कितने का कौन होता है है कि अगर मैं इसको एक तिर्भुझ मानव ए वी सी यह जाएगा यह जो जाएक बच्चों और इस इसथि में हम क्या कर सकते हैं इसमें पाइखागोरस प्रम्य लगा सकते हैं ठीक है है टिर्वुज और इइसे यहां डारेक्ट भी लिख सकते हैं क्या होता है यह वइ 실제로 होता है अंडरूड है वराबर आपका गए सबीस सेंटी मीट कि आपके शेया निकालनी थी वह आपकी आगई है चबीश सेंटी थी बच्छों यह याद कर सकते हैं या पाइधागोरस प्रमिय से लिख सकते हैं तो इसको डारेक्ट फॉर्मूला मानके आप यह एक डारेक्ट फॉर्मूला भी है अब है तंबू में लगे कैनवास की लागत यदि एक मीटर स्क्वाइर की लागत सत्तर रुखे है तो आपको यह तो पता ही कि कैनवास उंपर लगेगा जमीन पर विचने से रहा तो हमको निकालना है वक्रप्रश्ट ठीक है प्रिश्ट में दे रखी है 24 मीटर और अभी हमने निकाल ही लिया है कितना था इनका कर देते हैं मुल्टिप्लाइग कि तेरे हजार साथ सो अटाइस बटे साथ क्या है यह क्योंकि मीटर में थे तो यह हो गया मीटर में तो थे अब आपको पता है तंबू की लागत क्या होती है लागत होती है चेत्रफल गुना दर यह होती है लागत खेत्रफल आपका तेरे साथ सो अटाइस बटे साथ दर है आपकी सत्तर रुपे प्रते मीटर यही है इसको हम 10 से काड देंगी तो आता हो जाएगा तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए राधे राधे जैसरी कृष्णा